Hello my beauty queens, welcome back. This is me Sukhpreet और आज के वीडियो में देखेंगे हेयर स्टाइल कैसे बनाएं, Juda bun hair style बनाने का तरीका, maang tikka कैसे लगाना है, पफ कैसे बनाना है पतले बालों में और पफ को लॉन्ग लास्टिंग कैसे बना के रखना है। बिगिनर्स के लिए स्टेप बाय स्टेप आज के हेयर स्टाइल ट्यूटोरियल वीडियो में मैं ये सारी चीज़ें शेयर करने वाली हूँ। और हाँ, गिव अवे के लिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए हेयर स्टाइल बनाने का तरीका वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले मैं अपने बालों को थोड़ा सा प्रेप करने वाली हूँ। इसके लिए मैं लॉरियल पेरिस का dream length no hair cut cream ले रही हूँ। ये लीव इन कंडीशनर है, इसको हेयर स्टाइलिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और मेरे जो हेयर हैं वो शैम्पू नहीं है, मैंने इनको तीन चार दिन पहले शैम्पू करा था, so they are not freshly washed. आप देख सकते हो थोड़े से ग्रीसी हैं ओवरऑल लुक, लेकिन उसके साथ भी आप आसानी से जूड़ा हेयर स्टाइल्स क्रिएट कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे मैंने सेंटर पार्टीशन कर ली है और मैं आपको बताने वाली हूँ maang tikka कैसे लगाना है। अच्छा, maang tikka का अगर चेन छोटा हो तो हम उसमें थ्रेड डाल के उसका जो लेंथ है चेन का वो बड़ा कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास थ्रेड नहीं है देन आप इस तरह से बॉबी पिन भी इंसर्ट करके maang tikka के चेन की लेंथ को बड़ा कर सकते हो। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है जब हम जल्दी में रेडी हो रहे होते हैं, फेस्टिवल है या घर में शादी फंक्शन है, जो चीज़ चाहिए होती है वो मिलती नहीं है। तो थ्रेड अगर आपके पास नहीं है तो आप बॉबी पिन भी यूज़ कर सकते हो। देन मैं उसको टिक टैक पिन के साथ सिक्योर कर रही हूँ because I do felt tic tac pin ज़्यादा स्टर्डी और स्ट्रॉन्ग होल्ड प्रोवाइड करती हैं। एंड देन मैंने एक एक्स्ट्रा बॉबी पिन भी ऐड कर दिया। तो इस तरीके से आप maang tikka लगा सकते हो। ये तो हो गया सिंपल तरीका maang tikka लगाने का। अगर आपका चेहरा लंबा है तो आप सेंटर पार्टीशन के साथ maang tikka hair style करें, आपके फेस टाइप के ऊपर बहुत ही सूट करेगा। अब नेक्स्ट देखेंगे पतले बालों के साथ पफ कैसे बनाना है। तो अगर सामने के बाल बहुत ही ज़्यादा पतले हैं, पहले तो आप थोड़ा सा ज़्यादा हेयर का सेक्शन पिक करें अपनी ईयर पार्टीशन तक। अगर सामने से थोड़ा सा पतला या हल्का हेयर का सेक्शन लोगे तो पफ बढ़िया तरीके से बनेगा नहीं या वो बैठ जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्राउन सेक्शन तक सामने से जितने हेयर हैं उन दोनों साइड से उनको होल्ड कर रही हूँ। अगर आपने maang tikka नहीं भी लगाया है तो भी आप puff hairstyle इसी तरीके से बना सकते हैं। गोल चेहरा है आपका या छोटा चेहरा है तो उसके ऊपर puff hairstyle काफ़ी कॉम्प्लीमेंट करता है। सो, बालों को अच्छी तरह से जितना मुझे हेयर का सेक्शन लेना था वो होल्ड करके मैंने टाफ्ट का शाइन हेयर स्प्रे ऐड किया है। इसका नंबर है फाइव। ये स्ट्रॉन्ग होल्ड प्रोवाइड करती है बालों को और शाइन भी ऐड करती है। हेयर स्प्रे ऐड करने के बाद दोबारा से बालों को कोम करना है एक बार, ताकि जितने भी बेबी हेयर हैं, छोटे हेयर हैं, वो भी अच्छे से सेटल हो जाएं और बाल एकदम स्मूथ हो जाएं। सो बालों को कोम कर लेने के बाद देन मैं एक रबर बैंड ले रही हूँ और रबर बैंड के साथ एक मैं पोनी टाई करूँगी और ये आपको थोड़ी सी लूज़ पोनी टाई करनी है। पतले बालों के साथ मैंने नोटिस किया है, जैसे मेरे बाल बहुत ही ज़्यादा थिन और पतले हैं, ये पफ बनाने का तरीका सबसे बढ़िया तरीके से काम करता है, खास करके मेरे लिए।
रबर बैंड लगाने के बाद बालों को थोड़ा सा हल्का सा आगे की तरफ आपको पुश करना है और यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो आपको अपने पफ का कितना हाइट रखना है। आपको कम हाइट का पफ बनाना है, ज़्यादा हाइट का पफ बनाना है। अगर आपका चेहरा राउंड है या आपका चेहरा छोटा है तो puff hairstyle काफ़ी कॉम्प्लीमेंट करते हैं, तो अपने फेस टाइप के हिसाब से आप पफ का जो हाइट है वो एडजस्ट कर सकते हैं। और उसके बाद मैं पीछे से टिक टैक पिन और बॉबी पिन्स लगा के सिक्योर कर रही हूँ। नाउ बॉबी पिन्स आपको कहाँ लगानी है, जहाँ पे रबर बैंड लगा हुआ है ऑलरेडी उसके थोड़ा सा नीचे। इसके बाद मैंने हेयर सेटिंग स्प्रे को कोम के ऊपर डाला और सामने की तरफ जहाँ पे गैप दिख रहा है, maang tikka क्योंकि लगाया हुआ है तो पफ जो है वो बीच में से ऐसे फट जाता है, बैठ जाता है। उसको सिक्योर करने के लिए हेयर स्प्रे को मैंने कोम के ऊपर लिया एंड उसके साथ मैंने बालों को कोम किया साइड पे और थोड़ी देर वहाँ मैंने होल्ड करके रखा। देन बाकी साइड के हेयर को भी मैं कोम करके सेटल कर रही हूँ। लेकिन जहाँ पे आपको लग रहा है कि गैप दिख रहा है, बाल बीच में से ऐसे you know puff जो है वो दो हिस्सों में बट रहा है, तो वहाँ पे आप ये तरीका यूज़ कर सकते हो। सेटिंग स्प्रे के साथ पहले कोम के साथ बालों को होल्ड करके रखें, बाल एक पोजीशन पे सेट हो जाएंगे। देन एक बार दोबारा से हेयर स्प्रे वहाँ पे ऐड करें और थोड़ा सा हेयर स्प्रे मैं पीछे जहाँ पे मैंने पिन्स लगाए हैं पफ को होल्ड करने के लिए वहाँ पे भी ऐड कर रही हूँ। इससे कि आपके जो बॉबी पिन्स हैं या टिक टैक पिन्स हैं वो सिक्योर रहते हैं। तो इस तरीके से आप पतले बालों में पफ बना सकते हैं। maang tikka के साथ puff hairstyle बनाने का ये तरीका आप ट्राई कर सकते हो। राउंड फेस के ऊपर ये काफ़ी कॉम्प्लीमेंट करता है। नेक्स्ट हम देखेंगे बिगनर्स के लिए Juda bun hairstyle आप कैसे बनाएं। बहुत ही ज़्यादा कम बाल हैं, हल्के बाल हैं, तो उसके साथ मैं पफ के साथ ही आज आपको Juda bun बनाने का तरीका बता रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने पीछे रबर बैंड के साथ एक पोनी बना ली और जो मेरे नेचुरल हेयर है उनके साथ एक छोटा सा Juda bun बना लिया है। उसके बाद मैं ये आर्टिफिशियल हेयर स्क्रंची ले रही हूँ। ये आपको अमेज़न पे भी मिल जाएगा, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप अमेज़न पे भी चेक कर सकते हो, लोकल मार्केट में भी चेक कर सकते हो। इसके दो नॉट मैं जूड़े के ऊपर दे रही हूँ एंड देन इसको सिक्योर करने के लिए साइड से मैंने जूड़ा पिन भी ऐड की है। जूड़ा पिन इस तरीके से लगानी है ताकि ये जो स्क्रंची है इसके साथ साथ जो हमने अंदर नेचुरल हेयर का जूड़ा लगाया वो भी सिक्योर हो जाए, ताकि आपको ज़्यादा पिन्स भी लगानी ना पड़े और एक ही पिन के साथ आपका Juda bun hairstyle भी बन जाए। तो ये एक तरीका है जिसके साथ आप सिंपल तरीके से हेयर स्टाइल बना सकते हैं। नाउ दूसरे Juda bun hairstyle बनाने के लिए पहले मैंने जो नीचे बन बनाया था उसको रबर बैंड से सिक्योर किया, देन उसके ऊपर मैं डोनट बन ऐड कर रही हूँ। ये मीडियम साइज डोनट बन है, आपको अमेज़न के ऊपर मल्टीपल डोनट बन का पैकेट मिल जाएगा और एक डोनट बन अगर आप खरीद लेते हो ना तो ये सालों साल चलते हैं, तो just a one time investment. Donut bun को, अ, प्लेस करने के बाद इसको पहले सिक्योर करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैंने ऊपर से एक जूड़ा पिन लगाई, राइट एंड लेफ्ट से भी जूड़ा पिन्स ऐड किए हैं। जूड़ा पिन इस तरीके से लगाना है ताकि वो डोनट बन के साथ साथ आपके नेचुरल हेयर में भी जाके टक इन हो जाए। और उसके बाद इस पूरे जूड़े को कवर करने के लिए मैं नेट जो जूड़ा जाली आती है वो यूज़ कर रही हूँ। मीडियम साइज़ वाली मैंने जूड़ा जाली यूज़ की है। एंड देन ये आपका Juda bun रेडी है। अब इसको एक्सेसराइज आप अपने ओकेजन के हिसाब से कर सकते हो। अगर आपको सिंपल रखना है एज इट इज़ तो सिंपल भी रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक चांद वाली इयरिंग सेंटर पार्ट में इस तरह से एडजस्ट कर दी है, इससे जो बीच वाला हिस्सा था वो भी कवर हो गया है जहाँ पे नेचुरल हेयर का जूड़ा बनाया था, अगर वो विजिबल हो रहा है तो <coughs> सॉरी, तो इस तरह से आप वहाँ पे चाँद वाली इयरिंग्स ऐड कर सकते हैं। पूरी लुक एक्सेसराइज करने के लिए अगर आप शादी फ़ंक्शन में या फेस्टिवल के लिए दिवाली के ऊपर ये हेयर स्टाइल बना रहे हो। अगर करवा चौथ पे आप ये जुड़ा बन हेयर स्टाइल बनाने वाले हो तो इसको आप गजरे के साथ स्टाइल कर सकते हो। गजरा लगाने का भी तरीका बहुत आसान है। साइड से पहले एक साइड से गजरे का एक जो लड़ है उसको आप पहले सिक्योर कर लीजिए टिक टैक पिन या बॉबी पिन के साथ, और उसके बाद बाकी के जूड़े के अराउंड मैंने पूरे गजरे को रोटेट कर दिया है और इसको आप अगेन राइट लेफ्ट ऊपर और नीचे की तरफ से एक एक जूड़ा पिन की मदद से सिक्योर कर दीजिए। एंड सामने से भी it looks very very good and अच्छा दिखता है। और अगर आपका पतला फेस है तो भी आप ये जूड़ा वाला हेयर स्टाइल बनाओगे ऐसे हैवी गजरे के साथ, it complement the whole look, face type के ऊपर काफ़ी कॉम्प्लीमेंट करता है। सेकेंड एक और तरीका है जिसमें आप पूरे जूड़े को हैवी गजरे के साथ कंप्लीट कर सकते हो। हमारे घर में जब वेडिंग फंक्शन था फेब्रवरी में, तो मैंने बंगाली शादी वाले दिन इस तरह का ही जुड़ा बन हेयर स्टाइल क्रिएट करा था और मुझे वो इतना अच्छा लग रहा था साड़ी के साथ, पूरा जूड़ा गजरे के साथ cover, it gives such a ethnic vibe. अगर आपकी सिंपल आउटफिट भी है, इस तरह से अगर आप हेयर स्टाइल बना लेते हो, आपकी पूरी लुक में चार चाँद लग जाते हैं। तो यहाँ पे बस सेंटर वाले पार्टीशन में मैंने राउंड करके गजरे को ऐड किया। यहाँ पे आपको तीन से चार जूड़ा पिन्स लग सकते हैं to secure the gajra properly at place. तो कुछ इस तरह का हैवी जूड़ाबन वाला लुक आ जाएगा, आप कोई बोल ही नहीं सकता कि मेरे बाल इतने पतले हैं। तो ये कुछ सिंपल से तरीके हैं जिसके साथ बिगनर्स भी खुद से सेल्फ हेयर स्टाइल्स बना सकते हैं आने वाले फेस्टिवल सीजन के लिए। एक और तरीका आपके साथ शेयर करूंगी डोनट बन लगाने का। इसमें मैंने पहले पोनी टेल लगा बना ली है और उसके बाद मैं डोनट बन को ऐड करने के बाद बालों को डोनट बन के ऊपर इस तरह से स्प्रेड कर रही हूँ। उसके बाद एक रबर बैंड को लेके ये पूरे बालों को सिक्योर कर रही हूँ इस तरह से। अगर आपको अपने फेस टाइप के हिसाब से हेयर स्टाइल बनाने के तरीके देखने हैं तो मैंने चौड़े माथे के लिए हेयर स्टाइल कैसे बनाएं, लंबे चेहरे के लिए हेयर स्टाइल कैसे बनाएं, राउंड फेस के लिए कौन से हेयर स्टाइल सबसे बेस्ट रहते हैं, गोल चेहरे के ऊपर हेयर स्टाइल बनाने के तरीके, ये videos मैंने बनाए हैं। मैं इनके लिंक प्रोवाइड कर रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर आप इन videos को चेकआउट कर सकते हो। सो, मैंने पहले रबर बैंड लगाया और उसके बाद बाकी जितने बचे हुए हेयर थे उनको डोनट बन के अराउंड रोटेट करके जूड़ा पिन्स के साथ सिक्योर कर रही हूँ। सो इन सारे हेयर स्टाइल्स में बहुत ज़्यादा जूड़ा पिन यूज़ नहीं होते, बहुत ज़्यादा बॉबी पिन्स यूज़ नहीं होते, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं कि हाँ बालों में बाल खिंचेंगे या टूटेंगे। सिर्फ तीन चार आपके जूड़ा पिन्स जो हैं वो लगेंगे to secure the whole hair style. और उसके बाद इसको एक्सेसराइज कर दिया अगेन मैंने वो चांद वाली इयरिंग के साथ। यहाँ पे आप रिंग्स भी यूज़ कर सकते हैं, डिफरेंट फ्लावर ऐड कर सकते हो, रोज़ का फ्लावर ऐड कर सकते हो, गजरा ऐड कर सकते हो, एक्सेसराइज कर सकते हो इस जूड़ा बन हेयर स्टाइल को अपने हिसाब से। और यह है आज का गिव अवे। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए मेरे चैनल का सब्सक्राइबर होना ज़रूरी है। Bell notification on होनी चाहिए। वीडियो को आपको लाइक करना है, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना है एंड then उसका स्क्रीनशॉट आप मेरे सोशल मीडिया हैंडल पर मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज के वीडियो के नीचे कॉमेंट करके आपको ये बताना है आज मैंने जो हेयर स्टाइल शेयर किए क्या वो ईजी सेल्फ हेयर स्टाइल है या डिफिकल्ट हेयर स्टाइल्स हैं।
और ये है एक बोनस गिव अवे। मैंने अपनी videos के अंदर इंग्लिश अल्फ़ाबेट का एक अक्षर छुपाया हुआ है। आने वाली videos को ध्यान से देखें, उन अक्षरों को कलेक्ट करें, उनसे एक वर्ड बनेगा जो आपको October month की आखिरी वीडियो के नीचे आके कमेंट करना है। सबसे पहले कमेंट करने वाले सब्सक्राइबर को मिलेगा गिव अवे वन और दूसरे नंबर पर कमेंट करने वाले सब्सक्राइबर को मिलेगा गिव अवे टू। ये कमेंट आपको अक्टूबर की लास्ट वीडियो के नीचे ही करना है। सो, यहाँ पे मैं बोनस गिव अवे के रूल दोबारा समझा रही हूँ क्योंकि काफ़ी सब्सक्राइबर इंस्टा के ऊपर डीएम कर रहे हैं दैट उनको ये बोनस गिव अवे का रूल समझ में नहीं आया। तो इंग्लिश अल्फ़ाबेट का एक अक्षर स्क्रीन के ऊपर इस तरह से पॉपअप होगा एक या दो सेकंड के लिए। ये अक्षर जो है ये आपको कलेक्ट करना है। अक्टूबर की सारी videos में आपको इस तरह से अक्षरों को ढूंढना है। हो सकता है किसी वीडियो में ये अक्षर ना भी हो। So this is all for a fun purpose और इन अक्षरों से एक वर्ड बनेगा जो आपको लास्ट वीडियो के नीचे आके कॉमेंट करना है। और ये जो अल्फ़ाबेट मैंने अभी शो किया है ये सिर्फ समझाने के पर्पज़ के लिए शो किया है। आज की वीडियो का अल्फ़ाबेट आप वीडियो में जाके ढूंढ सकते हैं। अगर आपको ये इंटरेस्टिंग लग रहा है then do participate in this bonus giveaway as well. So I hope girls कि आज के ये easy self hair style tutorial video आपको हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो में मैंने Juda bun hair style बनाने का तरीका, maang tikka कैसे लगाएं और puff hairstyle कैसे बनाएं पतले बालों में, step by step for beginners hair style tutorial share किए हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। So that's all for this video. Thank you so much for watching. Love you all. Bye.